Hello friends, myself doctor Mayur Sayta and इस Video लेक्चर के अंदर हम नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम के अंतर्गत जो भी ICTC सेंटर्स जो है वो कौन से टाइप के हैं, कहाँ पे वो एस्टेब्लिश्ड किए जाते हैं, उनका क्या गोल है, सारा कुछ जानेंगे इस Video के अंदर। Let's begin the topic. सबसे पहले ICTC का फुल फॉर्म। आई का मतलब है इंटीग्रेटेड, सी मतलब counselling and testing centres, ICTC counselling and testing centre. So इनका मेन गोल क्या है? तो इसका मेन गोल है जो भी HIV डायग्नोसिस रिलेटेड सर्विसेज जो है उनको एक्सेसिबल बनाना, लोगों तक ले जाना, ताकि लोग जो है उस सर्विसेज का as possible as much as possible use कर पाए, जिसके कारण हम HIV के जो पेशेंट है उनको अर्लीएस्ट फॉर्म के अंदर जो है वो पकड़ पाए। तो उसके रिगार्डिंग उसमें दो तरीके से ICTC सेंटर के अंदर जा सकते हैं, या तो एक free client based free will, किसी को भी इच्छा है भाई HIVTesting कराने की, वो ICTC सेंटर पे जा सकता है। दूसरा है प्रोवाइडर, जो भी मेडिकल सर्विसेज प्रोवाइडर है, डॉक्टर जो है, उसको लगता है इस पेशेंट को HIV testing की ज़रूरत है, तो सबसे पहले उसको आईसी वहाँ पे भेजते हैं, उनका काउंसलिंग होता है, उसके बाद मेनली उनका ब्लड सैंपल्स वगैरह लिया जाता है। तो दो तरीके से, ऑन will अगर लगता है किसी को अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स या तो फिर HIV के सिम्टम्स लगते तो डायरेक्टली भी जा सकते हैं। अब ये जो ICTCs है वो मेनली दो तरीके के हैं, एक जो है वो है fixed type of the ICTCs और जो दूसरे जो है वो है mobile type of ICTCs. Fixed type of ICTCs जो है उसमें भी फर्दर दो कैटेगरीज है। उसमें एक आता है स्टैंड अलोन। अगर किसी भी जगह पे अगर पेशेंट का HIV का लोड, मतलब कि HIV रिलेटेड सर्विसेज का जो लोड अगर ज़्यादा है, क्लाइंट लोड ज़्यादा है, तो वहाँ पे जो है एक full time HIV related counsellor होता है, उनका लैब टेक्नीशियन अलग से होता है जो पेशेंट का जो है वो ब्लड जो है उसके साथ डील करता है। तो एक डेडिकेटेड काउंसलर लैब टेक्नीशियन वाला जो है उसको बोलते हैं स्टैंड अलोन। जो भी कोई भी मेडिकल कॉलेजेस है उसके अंदर जो ओपीडीज जो रहती है उनके अंदर उनका एक सेपरेट रूम होता है जहाँ पे काउंसलिंग और उनका ब्लड सैंपल लिया जाता है। So medical colleges, district hospital, sub district hospital या तो फिर सीएचसीज, इन जगहों पे जो है जो stand alone type of ICTCs, integrated counselling and training centres. दूसरा अगर हम बात करें जहाँ पे क्लाइंट का लोड ज़्यादा नहीं है बट सर्विसेज दे रिक्वायर्ड, तो below the block level mainly जो 24/7 पीएचसीज वगैरह रहती है या तो फिर कोई प्राइवेट हॉस्पिटल है उनके अंदर जो है एच आई वी रिलेटेड जो भी जो भी स्टाफ है कोई डेडिकेटेड नहीं है, जो भी स्टाफ है ऑलरेडी उनको H I V related counselling की ट्रेनिंग दी जाती है कि पेशेंट का काउंसलिंग कैसे करना है, उनका टेस्ट जो है ब्लड सैंपल कैसे कलेक्ट करना है, वो सारी मेथोडोलॉजी उनको समझाई जाती है। तो वो हो जाते हैं इंटीग्रेटेड, क्योंकि फैसिलिटी के अंदर ही उनका इंटीग्रेशन है, कोई अलग से प्रॉपर काउंसलर लैब टेक्नीशियन नहीं है, जो एचआर है उन्हीं का ही काउंसिल, उनको ही ट्रेनिंग देके उनको काउंसलर बनाया गया। सो वो हो जाता है फैसिलिटी इंटीग्रेटेड, जो private hospitals, NGOs, public private partnership वहाँ पे इंटीग्रेटेड। अब बात करें मोबाइल, मोबाइल की कब जरूरत पड़ती है कि व्हेन द पेशेंट और client are not reaching to the service, service पे खुद नहीं आ रहे या कोई हार्ड टू रीच एरियाज है जहाँ पे पहुंचना डिफिकल्ट है, तो ऐसे एरिया में एक प्रॉपर वान तैयार की जाती है जिसके अंदर एक प्रॉपर रूम होता है जहाँ पे पेशेंट का जो है वो जनरल एग्जामिनेशन किया जा सके, उनका काउंसलिंग किया जा सके, उनका ब्लड सेलेक्ट सैंपल कलेक्शन करना है, उसके अंदर उनका भी counsellor and lab technician as well एक एजुकेटर अलग से भी ले सकते हैं, जो ए एन एम वगैरह भी ले सकते हैं। उसका फायदा ये है कि वहाँ पे एग्जामिनेशन भी करना है तो not just only H I V but जो भी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड और द इन्फेक्शन है, गोनोरिया है, क्लेमाइडिया या जो भी अदर हर्पीज जो है, तो उनका भी जो है वहाँ पे सिंड्रोमिक अप्रोच से जो है वो डायग्नोसिस कर देना है और उनकी जो किट वगैरह उनके साथ रहती है वो भी उनको प्रोवाइड करनी है ताकि उनका इन्फेक्शन जो है वो उनके पार्टनर वगैरह को भी ना फैले। दूसरा एक जो है कम्युनिटी बेस्ड एचआईवी स्क्रीनिंग, अब मैंडेटरी कर दिया गया है कि हर एक प्रेग्नेंट वुमन जो है उनका एचआईवी टेस्टिंग तो होना ही है। क्यों भाई होना है? क्योंकि जो है mother to trial child transmission को जो है वो हम कम कर पाए। तो इसके रिगार्डिंग जो भी प्रेग्नेंट वुमन जिनका रजिस्टर होता है, ममता कार्ड, ममता दिवस पे जो आती है या फिर सब सेंटर वगैरह पे भी जो आती है, तो उनका वहाँ पे ही ब्लड कलेक्शन करके एचआईवी टेस्टिंग जो है वो हो जाना चाहिए। तो एक रूटीन इंटीग्रेटेड भी हम बोल सकते हैं कि भाई हर एक जब प्रेग्नेंट होते हैं तो उनका भी एचआईवी रिलेटेड टेस्टिंग तो होना ही है। इवन जो भी टीबी का पेशेंट जो है उनका भी जो है वो एचआईवी टेस्टिंग तो होना ही है। सो, हम शॉर्ट इन शॉर्ट बोले तो एक्सेस हम एचआईवी सर्विसेज का बढ़ाना चाहे तो उसके लिए ICTC एक की कंपोनेंट है, वो जो है वो फिक्स्ड भी हो सकता है, मोबाइल भी हो सकता है। फिक्स्ड के अंदर स्टैंड अलोन या तो फिर फैसिलिटी इंटीग्रेटेड। स्टैंड अलोन मतलब कि जो है उनका एक अलग से फैसिलिटी काउंसलर, लैब टेक्नीशियन जो भी है उनको ही ट्रीट सिखा देना, फैसिलिटी इंटीग्रेटेड, और मोबाइल वगैरह हो सकता है। तो ये है इस Video का एंड। Thanks for listening.